नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का education key86 में। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन दबा के। आरआरबी की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है। हो सकता है कि ये नोटिफिकेशन के बारे में अगर कुछ बोलने जाऊं तो सरकार के प्रति कुछ शब्द यहाँ पे मुझसे गलत निकल जाएं, तो क्षमा करेंगे वो छात्र जिनको सरकार से बहुत ही ज़्यादा लगाव है, प्रेम है। लेकिन सरकार जब तक छात्रों के लिए काम नहीं करेगी, हम उन छात्रों की तरफ से सरकार को ये शब्द बोलते रहेंगे। हो सकता है कि बुरा लग जाए आप लोगों को, तो देखिए स्किप कर जाइएगा वीडियो को यहाँ पर या डिसलाइक करके चले जाइएगा। देखिए, रेलवे रिक्रूटमेंट की तरफ से यहाँ पे अपडेट दिया गया था मिनिस्टर आइसोलेटेड कैटेगरी को लेकर कि उनके एग्जाम जो है सेकंड स्टेज के वो कराए जाए, वो हो भी रहा था। अभी कुछ दिन पहले महाराष्ट्र में भी, मुंबई का जो जोन है दोस्तों, वहाँ पे भी ये गड़बड़ी देखने को मिली है स्टेनोग्राफी का skill test में। तो ये गड़बड़ी को सुधार करना चाहिए ताकि इस कैटेगरी को लेकर, मिनिस्ट्रियल isolated कैटेगरी के एग्जाम को लेकर कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि यहाँ पे तो अभी छात्र बहुत कम है। लेकिन जब ऐसी दिक्कतें आरआरबी एनटीपीसी या फिर आरआरबी ग्रुप डी के छात्रों के साथ होने लगेगी तो क्या करेगा ये आयोग? तो आयोग को छोड़िए, यहाँ पे जिस एजेंसी को दिया गया है ये ठेका कि आप इसका एग्जाम कंडक्ट कराइए, जो इस स्टेनो जो का skill test होता है, तो उसको थोड़ा सा प्रेशराइज करना चाहिए सरकार को यहाँ पे। और सरकार यहाँ पे, सरकार की गलती क्या है, सरकार के प्रति मैं क्यों गलत बोलने जा रहा हूँ, क्योंकि देखिए 2019 की वैकेंसी है, 20 निकल गया, 22 21 निकल गया, अब 22 में एंट्री होगी हम लोग की। सरकार के पास एक बड़ा बहाना है यहाँ पर कि हमारे पास कोरोना के चलते जो है हम लोग इस एग्जाम को डिले कर चुके हैं। लेकिन ये वैकेंसी तो भाई पहले की है, 2019 की है, आप लोगों को सबको पता है, है ना। 2019 की वैकेंसी और वो भी फरवरी के महीने में इसकी नोटिफिकेशन जारी किए गए थे, मार्च अप्रैल से फॉर्म भरवा लिए गए थे। छः महीना काफ़ी होता है किसी एग्जाम को कंडक्ट कराने में, चलिए एक साल काफ़ी होता है। कोविड तो नहीं था ना उस समय, फिर भी यहाँ पे उसको डिले कर दिया गया। और ये गलती पे गलती और हुई कि कोरोना आ गया यहाँ पे। तो इसमें कोई गलती छात्रों की नहीं है, वो विश्वास बनाए बैठे हैं आज भी कि ये जो सरकार है ये सरकार उनको नौकरी देगी। लेकिन भाई आप लोग भूल जाइएगा, इसी तरह से किसी भी अगर जोन का, किसी भी अगर जोन का यहाँ पे जब तक कि हर एक एग्जाम प्रोसेस क्लियर नहीं होता है आपको ज्वाइनिंग मिलेगी ही नहीं। और ये तो छोटा एग्जाम है, अगर आपके आरआरबी एनटीपीसी या ग्रुप डी के साथ ऐसा टेक्निकल प्रॉब्लम होने लगा फिर क्या होगा, फिर तो ये एग्जाम और पाँच साल चलेगा जब तक ये सारी चीज़ें क्लियर नहीं होती है। मैं आपको आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलता हूँ जहाँ पे इसके बारे में सारी डिटेल आपको अप टू डेट करूंगा। दोस्तों हम हैं आरआरबी कोलकाता के ऑफिशियल वेबसाइट पे, चेक कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं सारी डिटेल, ठीक है। और ये है दोस्तों वो नोटिफिकेशन जिससे कि अपडेट किया गया है, एडवर्टाइजमेंट संख्या तीन दो हज़ार उन्नीस, देख सकते हैं 2019 की वैकेंसी है। आपको इस पेज पे ले आया जाएगा, जहां पे इस पेज पे आने के बाद दो नोटिफिकेशन दिखेंगे। कौन कौन से भाई, तो ये है दोस्तों, एक तो आपका पोस्टपोन किया गया है स्टेनो स्टील जो स्टेनोग्राफी skill test है जो कि 29 अक्टूबर को होने वाला था। और दोस्तों जो 31 अक्टूबर को शेड्यूल था, है ना, यानी कि जो आज का तो कैंसिल हो ही गया, वो पोस्टपोन हो ही गया है, और जो इकतीस को होने वाला था उसको भी यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया है। क्योंकि आज छात्र बहुत सारे जो थे वहाँ पे कोलकाता में हंगामा भी किए, क्योंकि ये चीज़ मुंबई में भी हुई थी, तो इसको देख कर ना यहाँ कोलकाता के सीजन में इस एग्जाम में है ना ये गड़बड़ी नहीं होने देनी थी इस एजेंसी को, लेकिन ये एजेंसी उसमें सुधार नहीं करके इसको गड़बड़ किया यहाँ पे। तो यहाँ से जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये एक नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा आपके पास। तो इस नोटिफिकेशन को एक बार पढ़ लीजिएगा, देख सकते हैं यहाँ पे उनतीस तारीख का अपडेट है। तो ये जो है यहाँ पे गीटो बितान में जो आपका एग्जाम था, जो शेड्यूल था दोस्तों उनतीस अक्टूबर का आज है ना, इसको पोस्टपोन कर दिया गया है दोस्तों। फिलहाल यही एक नोटिफिकेशन है यहाँ पे, और जब भी इसका नोटिफिकेशन डेट आएगा एग्जामिनेशन का, दस दिन पहले आपको बता दिया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। और candidate are requested to visit the railway recruitment board, आप विजिट करते रहिए, जब भी आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग वगैरह होगा या फिर जब भी इसके एग्जाम को लेकर कोई भी अपडेट होगा वहाँ पे अपडेट आपको किया जाएगा, शेड्यूल किया जाएगा। तो ये एक अपडेट था। और एक दूसरा अपडेट था मित्रों यहाँ पे जो कि इकतीस अक्टूबर को शेड्यूल था, जो इकतीस अक्टूबर को यहीं पे यहाँ पे इसी सेंटर पे होना था, इसको भी फिलहाल इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो ये आप चेक कर सकते हैं दोस्तों, फिलहाल दस दिन पहले इसका भी नोटिफिकेशन आपको अपडेट कर दिया जाएगा, ये बातें यहाँ पे लिखी गई है। तो ये एक छोटा सा नोटिफिकेशन अपडेट था दोस्तों इस वैकेंसी को लेकर, जहाँ पे इसमें skill test को लेकर आपके सारी समस्याएं उत्पन्न हुई और इसका एग्जाम जो है नहीं लिया जाया गया। अब प्रॉब्लम क्या हुई थी, क्या कारण बना था यहाँ पे, तो देखिए स्टेनो skill test जब भी आप देने जाएंगे तो वहाँ पे कुछ वॉइस को लेकर यानी कि वोकल टाइपिंग को लेकर वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, जिसको लेकर छात्रों ने काफ़ी हंगामा भी किया है इस सेंटर पे, ठीक है। तो वोकल ट्रिप को यहाँ पे जो है ना जितने स्पीड में होना चाहिए वो गलत हुआ, तो उसके टेस्ट को लेकर यहाँ पे एक बार नहीं करीब दस बार से ज़्यादा भी यहाँ पे जो है कि चीज़ें प्रॉब्लम की है, क्रिएट हुआ है, ये इशूज आए हैं सामने, जिसको लेकर यहाँ पे सारे जो है एग्जाम जो है पोस्टपोन कर दिया गया है दोस्तों। ये बातें यहाँ पे तो नहीं बताई गई है, बट यहाँ पे बोल दिया गया है कि ये चीज़ें हुई है कि आपका यहाँ पे एग्ज़ाम फिलहाल पोस्टपोन किया जाए, कारण यहाँ पे नहीं बताया गया है कि क्या दिक्कत हुई है, ठीक है। बस ये बता दिया गया है यहाँ पे कि आपका शेड्यूल जो था उसको पोस्टपोन किया जाता है। तो कारण यही था, कुछ छात्रों ने बताया है जो कि मैं उस उनके माध्यम से ये चीज़ें बता रहा हूँ आपको। ओके, अब दूसरी चीज़ें यहाँ पे है कि जब भी आपका अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा, बट आप लोग भी विजिट करते रहिएगा तब तक जब तक कि सरकार चाहती नहीं है कि आप लोगों को नौकरी मिले। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक बार शेयर जरूर कर दीजिएगा, अच्छा क्या लगा होगा, बुराई खबर है ये, लेकिन नोटिफिकेशन सबके पास पहुंचना चाहिए। ये कोलकाता के ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने आपको अपडेट किया है, आप लोग भी चेक कर सकते हैं सारी डिटेल जाके यहाँ से। ओके, अब दूसरी अपडेट मैं आपको एक चीज़ और देना चाहूँगा यहाँ पे कि जिन छात्रों का आरआरबी एनटीपीसी या यहाँ पे ग्रुप डी का एग्ज़ाम अभी तक जो होना है, है ना, आगे वाले जितने भी प्रोसेस हैं वो एग्ज़ाम के होने हैं, तो उसके लिए भी आप लोग तैयारी करते रहिए, है ना। आप अपनी मेहनत करते रहें, आपको परिणाम से यहाँ मतलब नहीं रखना है। हार जीत तो लगा है यहाँ पे, क्योंकि हारना है जीतना है, यहाँ पे भी, यहाँ सरकार से जीतना है और अपने एग्ज़ाम के लिए जीतना है, तो हार जीत तो लगा रहेगा जीवन में, बस अपनी कोशिश करते रहना है, ठीक है। ऑल द बेस्ट है आप सभी को, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। अगर आप लोग बिहार दरोगा या बीपीएससी की तैयारी करते हैं तो आप हमारे साथ अभी जुड़िए YT Education Channel पे, जहाँ पे मॉक टेस्ट आपको शाम के कराए जा रहे हैं। चलिए लेके चलते हैं वहीं पे आपको सीधे। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।